चलो भाई नमस्कार। साधारण ब्याज से जिंदगी मिली, चक्रवृद्धि ब्याज में उलझ गई, कमाया जो भी मेहनत से, जिंदगी लाभ हानि में निकल गई। <laughs> बहुत बढ़िया। हाँ जी Irfan ji, good morning, good morning. बिल्कुल अमन जी, बिल्कुल निश्चिंत रहें आप। संगीता जी खूब चलाइए आप ऐप दूसरे में, कोई समस्या नहीं आएगी। चलो हम्म, चलिए अब आप जरा अपने कमेंट्स को आराम दें, है ना, फुल स्क्रीन करिए। जितने भी नए बच्चे हैं आपका स्वागत है। नए चैप्टर में हम शुरू करेंगे, लेकिन इसके पहले percentage, ratio, profit and loss पढ़ाया है, वो आप लोग जरूर देख लीजिएगा, ठीक है। बाकी आप यहाँ पे देखें, निश्चिंत रहें और मस्त मजे से आप अभी पढ़ाई करें। ग्रुप डी में सत्यम सारे वीडियोस दे चुके हैं, उसमें अभी कुछ भी अब बचा नहीं है, सब कुछ उसमें मिल जाएगा माय कोर्सेज में। हम्म, चलो बढ़िया बढ़िया बढ़िया, बहुत बढ़िया। ठीक है भाई, करें शुरू। आइए जी, तो शुरू करते हैं आज का सेशन। आज हम नया टॉपिक शुरू करेंगे जिसका नाम है Simple Interest, और हिंदी में अगर इसे कहा जाए तो हिंदी में हम इसको बोलते हैं साधारण ब्याज। Simple Interest यानी साधारण ब्याज, ये आज से अपना शुरू होगा। तो मैं आपको पहले इसका थोड़ा बेसिक बताता हूं, फिर इसके लिए हम कुछ-कुछ क्वेश्चंस भी करेंगे। आपको ये बात सबसे पहले जाननी जरूरी है कि दो चैप्टर्स हम पढ़ेंगे। अभी पढ़ रहे हैं Simple Interest, आज हम शुरू करेंगे, इसके बाद हम पढ़ेंगे कंपाउंड इंटरेस्ट, चक्रवृद्धि ब्याज। आ, Simple Interest में आप एक फॉर्मूला बचपन से पढ़ते आए हो। कौन सा वाला फॉर्मूला आपने बचपन से पढ़ा है? आपने पढ़ा है Simple Interest is equal to P into R into T upon hundred, या इसे कहा जाए साधारण ब्याज बराबर। अब फुल स्क्रीन कर लो, मैं बेसिक शुरू कर रहा हूं, बातें अब खत्म करते हैं। मूलधन गुणा दर गुणा समय बटे सौ, ठीक है। ये फॉर्मूला आप बचपन से पढ़ते आ रहे हो, क्योंकि आप ये बचपन से पढ़ते आ रहे हो, आपको याद है तो ठीक है। लेकिन इसके अलावा पूरे साधारण ब्याज में और पूरे चक्रवृद्धि ब्याज में मैं आपको कोई भी फॉर्मूला नहीं पढ़ाऊंगा। चक्रवृद्धि ब्याज हंड्रेड परसेंट हम रेशो से करेंगे, अनुपात से करेंगे, यानी लॉजिकल तरीके से करेंगे, और Simple Interest यानी साधारण ब्याज भी हम हंड्रेड परसेंट लॉजिकल तरीके से करेंगे, है ना। तो जो भी लेटेस्ट पैटर्न है, जिस प्रकार के सवाल आ रहे हैं, वो सारी चीजों पे हम चर्चा करेंगे, लेकिन इस एक फॉर्मूले के अलावा हम कभी कोई और फॉर्मूला नहीं पढ़ेंगे।
दोनों चैप्टर्स में, ये आप अच्छे से समझ लेना, है ना। तो आप ये चीज दिमाग से निकाल दो कि सर आ, पहले तो बहुत सारे फॉर्मूले रटने पड़ते थे, और मैं आपको सही बताऊं तो फॉर्मूले वाले क्वेश्चंस आते भी नहीं, है ना। आपसे कोई भी नहीं पूछेगा कि बीस हजार रुपए का बीस हजार रुपए का दस प्रतिशत की दर से तीन साल का साधारण ब्याज बताओ, कोई नहीं पूछने वाला ये आपसे, है ना। हाँ, एक बार चक्रवृद्धि ब्याज पूछ लेगा, लेकिन उसमें भी रेट इतना आसान नहीं देंगे। तो आप ये चीज दिमाग से निकाल दीजिए कि ये अपने लिए बहुत ज्यादा काम का है। हाँ, थोड़ा बेसिक कुछ क्वेश्चंस में काम आ जाएगा, लेकिन आप पूरा चैप्टर इसी से नहीं कर पाओगे। उसके लिए हमें लॉजिक्स और उसके लिए पूरा बेसिक अपना चैप्टर का बहुत अच्छा करना पड़ेगा। ठीक है भाई, चलो तो देखिए, जैसे सबसे पहले हम यहां पे ये समझे, हमारे पास जो टर्म्स होते हैं, एक तो होता है प्रिंसिपल, प्रिंसिपल को हम क्या बोलते हैं, मूलधन, ठीक है। दूसरा फिर होता है आपका रेट, इन शब्दों का मतलब पहले हम समझें, जिसको बोलते हैं दर। तीसरा होता है टाइम, जिसको हम बोलते हैं समय। चौथा होता है इंटरेस्ट, जिसे बोलते हैं ब्याज। और आखिरी होता है अमाउंट, जिसे हम बोलते हैं मिश्रधन। तो पहले तो आपको इन शब्दों का मतलब पता होना चाहिए कि इन सब का मतलब क्या होता है, ठीक है। तो सबसे पहले आप मेरी बात समझें ध्यान से, मैं फिर बोल रहा हूं, फुल स्क्रीन करिए, जितने भी नए बच्चे हैं पुराने सबका स्वागत है। फुल स्क्रीन करिए और चैप्टर पे ध्यान लगाइए, बातें हम नहीं करेंगे, है ना। अच्छे से पढ़ो, फिर आखिरी में कुछ चीजें आपको पूछनी होगी तो उस पर बात कर लेंगे। चैप्टर की शुरुआत है, अब बिल्कुल भी आप ध्यान इधर उधर ना भटकाएं। देखिए, मूलधन यानी प्रिंसिपल का मतलब क्या होता है कि जब भी कोई धनराशि मैंने किसी को उधार दी या मैंने किसी से उधार ली, है ना, कोई पैसा मैंने किसी से लिया या मैंने किसी को दिया, उसे कहेंगे मूलधन, प्रिंसिपल, ठीक है। मान लीजिए आपसे कहा गया कि आपने कहा कि आपने अपने किसी दोस्त को, रिश्तेदार को बीस हजार रुपए दिए, है ना। वैसे शास्त्रों में लिखा है कि रिश्तेदारों को और दोस्तों को कभी भी पैसा उधार नहीं देना चाहिए, है ना, क्योंकि वो कब आएगा और आएगा कि नहीं आएगा इसकी कोई गारंटी नहीं होती है। तो कभी भी आप अगर इन दो प्रकार के लोगों को उधार दें तो थोड़ा सा ध्यान रखना, है ना, क्योंकि आप इनको मना नहीं कर सकते और मांग भी नहीं सकते, ठीक है। पर फिर भी हम मान लेते हैं कि चलो आपने किसी को बीस हजार रुपए उधार दिए, आप बैंक से लोन लेते हो, आपने दस लाख का लोन लिया, ये भी क्या है, मूलधन है, प्रिंसिपल है। फिर ब्याज लगेगा, किश्त बनेगी, वो सब बात की बात है, लेकिन आपने जो पैसा उधार लिया या दिया उसे हम क्या बोलते हैं, प्रिंसिपल बोलते हैं। अब जब भी हम किसी से पैसा उधार लेंगे या देंगे तो आप भी किसी को फ्री में नहीं दोगे, ना कोई आपको फ्री में देगा। कुछ ना कुछ वो अपना फायदा चाहेगा कि यार मैं तुम्हें पैसे दे रहा हूं, मैं तुम्हारी मदद कर रहा हूं, तो उसमें कुछ तो मेरा फायदा हो। तो सामने वाले ने कहा कि मैं तुम्हें जो पैसा दे रहा हूं उस पे दस प्रतिशत प्रतिवर्ष ब्याज लूंगा मैं। दस प्रतिशत प्रतिवर्ष, इंग्लिश में इसको बोलते हैं पर एनम, है ना। मतलब हर साल कितना परसेंट ब्याज लूंगा मैं, दस परसेंट ब्याज लूंगा, ठीक है। आपने कहा ठीक है। फिर आपने कहा कि भैया चलो मैं तुम्हें तीन साल के लिए पैसा दे रहा हूं, तो उसने कहा ठीक है मैं तीन साल बाद आपको दे दूंगा। अब सोचो बीस हजार रुपए आपने दिए, हर साल दस परसेंट ब्याज लगेगा, तो बीस हजार का दस परसेंट कितना होता है? दो हजार। हर साल दो हजार रुपए ब्याज लगेगा। तो अगर एक साल का ब्याज दो हजार है तो आपने तो तीन साल के लिए उधार दिया है, तो तीन साल में कितना ब्याज लगेगा? तीन साल में छह हजार रुपए ब्याज लगेगा, है ना, छह हजार रुपए ब्याज लगेगा। और जब तीन साल हो जाएंगे और जब वो आपको पैसा लौटाएगा तो बीस हजार में छह हजार जुड़ेगा, तो आपको वो कितना पैसा रिटर्न करेगा? वो आपको छब्बीस हजार रिटर्न करेगा। और दिस इज कॉल्ड मिश्रधन, या इसे ही हम क्या बोलते हैं? अमाउंट। ठीक है, ब्याज सहित जो पैसा हमें मिलता है उसे हम बोलते हैं मिश्रधन, उसे हम बोलते हैं अमाउंट, है ना। और इसीलिए आपने इसको स्कूल में पढ़ा भी था कि मिश्रधन बराबर क्या होता है? मिश्रधन बराबर होता है मूलधन धन ब्याज, मूलधन धन ब्याज, principal plus interest is equal to amount. इतनी बात उम्मीद है आपको समझ में आई होगी, है ना। उधार ली गई या दी गई धनराशि मूलधन, एक निश्चित दर होती है, समय होता है, ब्याज लगता है, ब्याज सहित जो पैसा मिलता है। अब कई सारी कंडीशंस होंगी जो हम सीखेंगे। दर जो है भिन्न में भी रहेगी, समय महीने में या दिन में रहेगा, सारी बातें हम सीखेंगे, है ना। तो ये तो एक बेसिक बात हो गई। अब कुछ चीजें आपको ध्यान रखना है, वो ये कि कभी भी मूलधन की बात आए तो मूलधन हमेशा आप कितना परसेंट मानोगे? हंड्रेड परसेंट। मूलधन हमेशा कितना परसेंट मानोगे? हंड्रेड परसेंट। कोई भी चीज शुरुआत में कितने प्रतिशत मानी जाएगी? सौ प्रतिशत मानी जाएगी, है ना। अब यहां के केस में अगर मैं आपको एक बात बताऊं तो देखो, मैं आपसे पूछूंगा कि बताइए ये मिश्रधन अपने आप में कितना परसेंट है, तो आप कहोगे कि सर मूलधन अपने आप में हमेशा हंड्रेड परसेंट होता है। एक साल का ब्याज अगर दस परसेंट है तो तीन साल में कितना ब्याज लगेगा? एक साल का ब्याज अगर दस परसेंट है तो तीन साल में कितना ब्याज लगेगा? तो एक साल का दस तो तीन साल में कितना ब्याज लगेगा? तीस परसेंट। मतलब जो मिश्रधन आप यहां देख रहे हो, अगर इसको परसेंटेज में डिफाइन किया जाए तो ये अपने आप में एक सौ तीस परसेंट है। ठीक है, मूलधन हो गया सौ, एक साल का ब्याज दस, तो तीन साल का ब्याज तीस, दस और तीस हो गया आपका, दस गुणा तीन हो गया तीस, तो ये आपको कितना मिल गया? एक सौ तीस परसेंट मिल गया। इतनी बात क्या आपको समझ में आई? जल्दी से मुझे बताइए। हम्म, ठीक है, तो ये तो मैंने आपको एकदम बेसिक बच्चों वाली बातें बताई कि क्या यहां पे होता है। आप और अब ये हमने बिना फॉर्मूले के करा, इसी चीज का फॉर्मूला बना दिया कि भैया मूलधन बीस हजार है, ब्याज की दर दस परसेंट है, दस बटे सौ, समय तीन साल है, इससे ब्याज मिल जाता है। दो जीरो से दो जीरो गए, दो हजार का तीन गुना ब्याज कितना हो गया? छह हजार। तो अगर आप चाहें तो बिना सूत्र के भी कर सकते हो, अगर बेसिक समझ लो तो। और अगर इसको यूज कर भी लोगे तो कोई समस्या नहीं है, है ना, हम इसको यूज करेंगे, लेकिन इसके अलावा कोई और फॉर्मूला, कोई और सूत्र, कोई और रट्टाबाजी नहीं करेंगे। क्लियर है? इतनी बात क्या सभी देवियों और सज्जनों को क्लियर है?
बताइए जल्दी से। हाँ जी, है ना। बाकी फिर इससे आप और फॉर्मूले बना सकते हो, है ना। आपसे बोला जाएगा कि भैया दर का फॉर्मूला बताओ, तो दर का फॉर्मूला क्या हो जाएगा कि साधारण ब्याज, दर को यहीं रहने दो, दर को यहीं रहने दो, साधारण ब्याज में सौ का गुणा कर दो, ये सौ इधर चला गया, मूलधन नीचे चला जाएगा और समय यहीं रह जाएगा, है ना। तो ये दोनों नीचे आ जाएंगे, इधर चला जाएगा, इधर का फॉर्मूला बन गया। तो ये सब चीजें तो चलती रहेंगी, है ना, ये सब अपन कर लेंगे। तो अब मैं आपको बहुत ज्यादा यहाँ पे टाइम ना लेते हुए आपको थोड़ा आगे लेकर चलता हूं, है ना। हम इसकी भी बात करेंगे। अपने गांव में आपने देखा होगा प्रति सैकड़ा ब्याज चलता है, गांव में आ, सैकड़े पर ब्याज दिया जाता है। मुझे उम्मीद है सबने ये सुना होगा, है ना। दो रुपए सैकड़ा, तीन रुपए सैकड़ा, चार रुपए सैकड़ा, ये भी चलता है गांव में। तो मैं इसका भी सिखाऊंगा ताकि आपको ये भी पता रहे कि ये कैलकुलेट कैसे किया जाता है और कितना खतरनाक होता है ये सैकड़े वाला सिस्टम, ठीक है। तो ये हो गई एक बात। एक आखिरी बात और बता दूं कि ब्याज हमेशा किस पे लगता है? ब्याज हमेशा मूलधन पे लगता है। और साधारण ब्याज और चक्रवृद्धि ब्याज में जो सबसे बड़ा डिफरेंस है वो क्या है? <coughs> साधारण ब्याज में एक बार तय हो गया कि हर साल दो हजार रुपए ब्याज लगेगा या नहीं लगेगा, है ना। हर साल दो हजार रुपए ब्याज लगेगा, तो एक साल का दो हजार, तीन साल का दो साल का चार हजार, तीन साल का छह हजार, ऐसा चलता जाएगा। लेकिन चक्रवृद्धि ब्याज में क्या होता है कि ब्याज पर भी ब्याज लगता है, है ना, ब्याज पर भी ब्याज लगता है, इसलिए चक्रवृद्धि ब्याज हर साल का बदलता है। वो अपन चक्रवृद्धि ब्याज में सीखेंगे। और अगर साधारण ब्याज और चक्रवृद्धि ब्याज की मैं बात करूं तो परीक्षा की दृष्टि से चक्रवृद्धि ब्याज थोड़ा ज्यादा इंपॉर्टेंट है। ऐसा नहीं कि साधारण ब्याज की क्वेश्चंस नहीं आते, लेकिन मैं सही बताऊं तो साधारण ब्याज में टफ कुछ नहीं है। आपको मैं पूरा चैप्टर पढ़ाऊंगा, मोर देन हंड्रेड क्वेश्चंस हम इस चैप्टर में करेंगे, लेकिन कुछ भी टफ जैसा नहीं लगेगा क्योंकि साधारण ब्याज में कठिन प्रश्न है ही नहीं। लेकिन चक्रवृद्धि ब्याज में दमदार सवाल है, क्वेश्चन बड़े कठिन होते हैं, लेकिन हम उसको बहुत आसान करना सीखेंगे, है ना। वो आप मेरे ऊपर छोड़िए। चलिए फिलहाल हम प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। ये रहा आपका पहला सवाल, मुझे उम्मीद है सभी लोग इसका आंसर दे पाएंगे। जल्दी से सब लोग आंसर दीजिए, है ना। और केवल काम की बातें करें, केवल जो चल रहा है उससे रिलेटेड बातें करें, इधर उधर की बातें करोगे कोई जवाब नहीं मिलेगा, क्योंकि उससे पूरी क्लास डिस्टर्ब होती है और पूरी क्लास का टाइम वेस्ट होता है। तो आपने पढ़ने के लिए कोर्स ज्वाइन किया है, मैंने पढ़ाने के लिए आपको कोर्स दिया है, अपन दोनों अपना अपना काम करते हैं, है ना। किसी दिन केवल बातचीत का सेशन रखेंगे। हम्म वन डबल फोर जीरो पर तीन साल के आठ परसेंट का साधारण ब्याज बताइए। तो आप इसको सिंपल तरीके से अप्रोच लगाइए कि वन डबल फोर जीरो है, समय आपके पास, दर आपके पास आठ परसेंट है और समय आपके पास तीन साल है। जल्दी से इसको सॉल्व करिए और बताइए क्या आएगा। एक जीरो से तो आपका एक जीरो कैंसिल हो ही जाएगा, तो ये आपका बचेगा 144, ये हो जाएगा आपका 24 और नीचे कितना आ जाएगा 10। अब यहां पे एक बात देखिए, यहां पे अगर प्रश्न ऐसा है थोड़ा कैलकुलेटिव है तो थोड़ा यूनिट डिजिट इकाई अंक का यूज कर लिया करो। इकाई अंक कैसे करोगे भाई, चार और चार सोलह, मतलब जो भी आंसर आएगा उसके अंत में छह जरूर आएगा। इसका मतलब ये दो आंसर तो हो नहीं सकते। दूसरी बात, इनमें भी काफी डिफरेंस है, ये एक सौ बासठ है, ये तीन सौ पैंतालीस है। तो आप देखिए थोड़ी देर के लिए समझने का प्रयास करिए कि मान लो ये एक सौ चौवालीस है, है ना, चौदह या एक सौ चालीस भी मान ले, चौदह दूनी अट्ठाईस, मतलब आंसर दो सौ अस्सी से तो ज्यादा ही आएगा, इतना छोटा आंसर आ नहीं सकता। तो इसका एकमात्र जो आंसर है जो संभव है वो है three four five point six, इसके अलावा आंसर नहीं हो सकता यहां पे। और अदरवाइज फिर पूरा सॉल्व करना है तो, तो भी ज्यादा समय नहीं लगना है। चौबीस का पहाड़ा ले लो, चौबीस इंटू चार छियानवे का छह हासिल का नौ, फिर छियानवे और नौ एक सौ पांच का पांच हासिल का दस, चौबीस और दस, चौबीस और ग्यारह ये आपका हो जाए, चौबीस और दस चौंतीस हो जाएगा। तो चौबीस के पहाड़े से भी जल्दी सॉल्व हो जाएगा, लेकिन हम इसको इकाई अंक से भी कर सकते हैं। याद रखिए जब भी क्वेश्चंस थोड़े से टफ या कैलकुलेटिव होते हैं तो जरूर कोई ना कोई शॉर्टकट वहां पे होगा, कोई ना कोई लॉजिक होगा, बस वो हमें देखते आना चाहिए कि यार क्या कर सकते हैं।